लाइव है तस्वीरे और जेपीएस के प्रांगन में बैठे हैं और आज फिर एक बार फिर असंद की जो जीत हुई है कल हमारी एक बेटी थी उसका जो सेलेक्शन हुआ था डेस्पी लगी है और एक बेटे ने जो है आईएटी के अंदर एडमीशन हुआ है जेपीएस के प् अरे तो सर सबसे पहले शुब कामना है आपको और क्या खास आज नमशकार जेपीएस अकादमी की तरफ से आपका बिनंदन और आज बड़ी खुशी की बात है कि जेपीएस अकादमी का जो इस साल का प्रेजेंट प्लस टू का स्टूड़न्ट है उसका रिजल्ट एड़ांस किलियर किया है पहले मेंस किलियर किया था और विदाउट एनी टूइशन विदाउट एनी कोचिंग, सेल्फ एफ़र्ट, सेल्फ स्टुड़ी, प्लैन स्टुड़ी, तो हम तो बहुत बहुत खुश हैं जे प्रिंसिपल, जे टीम लीडर, जे पेरेंट्स क्यों तो खुश बहुत हैं, तो बहुत जाद अएक्स्प्रेशन तो हम नी शो कर पा रहें, लेकिन आप जरूर वान ओवन आप फेस टू फेस उमंग से बात करें, क्योंकि वो अपने एक्स्पीरियन जाला बताएगा, क्योंकि ये बच्चा हमारे पास JPS Academy में सेकंड क्लास में इसने admission लिया था, तो second से लेके plus two तक तो हमारा तो एक रिस्ता रहता ही है, as a teacher and taught का, तो हमारा एक moral duty होती है, बच्चे की personality को नर्चर करना, उसके academics को नर्चर करना, लेकिन क्योंकि हम काफी साल से ट्राई कार रहे हैं कि हमारे बच्चे जो है, वो टॉप क्लास जो officers rank में चाहे engineering है, चाहे medical है, चाहे वो CAs है, management है, और इसमें हमारे बहुत सारे बचे निकले भी है, IIM हो गया, या engineering होगी, MDs होगे, बहुत सारे बचे ने हमारे clear की है, तो over to Umang. तो Umang से बात करते हैं, पुरा सफर पुछेंगे, Umang, क्या विशिस थी और यहां कब आए, तो क्या-क्या था मन में, कहां जाना है, किस लाइन में अब चले गए, क्योंकि काफी उचाईयों को चुछ हुए है, पुरा बताईगा, विरिव से. मेरा शुरू से मन था कि मुझे इंजिनिरिंग करनी है, बीटेक से, और कुछ मचों का होता है, मतलब जैसे उनको फोरण जाना होता है, मेरे पेरेंट्स ने का था कि फोरण जाने कोई जुट नहीं है, यहां पर बोत कुछ है, तो मैंने यहीं से, मैंने अपना डिरिम बना किसा मेल जोल रहा, किस तरीफ से मोटिवेट करते थे, क्योंकि कई बार क्या होता है, कि टीचर्स रास्ता दिखाते हैं, कि बेटा इस रास्ते पर जाओ, कुछ आपकी विशीज हैं, कुछ पैरेंट्स की विशीज होती है, कैसा रहा है? टीचर्स ने काफी सपोर्ट किया, उन्होंने काफी, मतलब जितने बहुत पढ़ाया हमें, जितना हो से उतना पढ़ाया, और जितने बेसिक फंडेमेंटल्स थे, वो हमारे क्लियर कराए, और प्रिंसिपल सर ने भी काफी मोटिवेट किया मुझे, पुछ किया कि मतलब मु उन्हों से बातचीत करेंगे कि उस यसी रिजल्ट आया, तो पूरे परिवार की आखों में प्यार भरे आँसु आ गए, तो उन्हों से बातचीत करेंगे, वो पल कैसे रहे, वो आप भी साथ थे उस ताइम जब रिजल्ट आया? यहां पर नही था, मैं नानी की घर ता, आ मुँ मिठा करवाएंगे पहले एक पर, तो उमंग का मुँ मिठा करवा रहे हैं, सर, प्रिंजिबल सर, और आज एक जोस भी है, एक जुनून भी है, एक जो उत्सव, दिपावली का उत्सव है, यह है दिपो का आत्तेवार, जब कोई बच्चा का अपने देश के लिए, ज जो स्कूल के टीचर से उनके मन में होती है, और भविश्य में यह दिए, ऐसे बच्चे, अपने, सभी जो आपके स्टूटेंट्स हैं, जो आपके साथ ही हैं, उनको क्या एक मैसेज देंगे, जितना हो सके, उतने ज्यादा NCRT करें, बेसिक फंडेमेंटल, जितने हो सके, क्योंकि जो जए मेंस में हैं, सब कुछ NCRT से ही आता है, उससे एक्स्टराओडिनर इतना कुछ नहीं आता है, जए एडवांस के लिए थोड़ा कह सकते हैं, कि भाहर से आपको त्यारी करने की जूरत है, मतलब यह भी नहीं कि मतलब, NCRT एक्जांपलर करें जितना हो सके, NCRT basic fundamentals, जी सर, बिल्कुल, मैं इसमें कायड करना चाहता हूं कि जनली बच्चे जो जब 11th क्लास में admission लेते हैं, तो वे सोचते हैं कि 12th में हम बोर्ड की क्लास है, भी बिल, हम उसमें जादा काम करेंगे, लेकिन यहां पर जब आप इंजिनरिंग में देखते हैं, तो वहा पर 11th को ज़्यादा कॉंसेंट्रेट करने की जूरत है, जो हम काफी fundamental से, इस पर काफी focus करते हैं, कि 11th में ही बच्चे को counselling और motivation करके हम उस लेबल पर ले आएं, था कि वो बच्चा consistently जो है, अच्छा preparation करना, start कर दे. खुश्य का दिन है, खुश्य का तेओहार है, उनकी ममी से बातचीत करते हैं, कि कैसा रहा, क्या फिलिंग्स जो है आपकी उस से में, रही सबसे पहले पूरा प्रिच्चे दें, आप अपना भी, और इनके पिता जी का भी. सबसे पहले तो हमाशकार, मेरा नाम अनु कटारिया, और इसके पापा का नाम ललित कटारिया, हम लोग असन से बिलॉंग करते हैं, और मेरे बेटे ने अभी आइटी में अडमीशन हुआ है, उसका आइटी जम्मू में, तो हम सब लोग बहुत खुश हैं, और इसके लिए सबसे ज़्यादा, सबसे पहले मैं ठैंक्स करूंगी पूरी जेपियस एकैडमी को, प्रिंसिपल सर को, चेर्में सर को, और इनके जो मंग को, जिन टीचर्स ने पढ़ाया, उनका सब का तहे दिल से शुप लिया, तो जब रिजल्ट आया, आपको पता लगा, तो क्या, क्य क्या विशिज सबी और बच्चों के लिए जो इसके साथ पढ़ते थे, या फिर इन स्कूल के और बच्चों के लिए, उनके लिए भी यही विशिज हैं कि वो भी अपने गोल को अचीव करें, और आगे अपने पेरेंट्स का और स्कूल का नाम रोशन करें, तो जब कोई बच्चा अपने स्कूल का अपने माता पिता का अपने देश का नाम रोशन करता है, तो काफी खुशी होती है, और उमंग की जो उमंग है वो बरकरार रहे, बविशे में जो यह और उचाईयां चूता रहे, तो अपने देश के लिए जो हिसके मन में है कि मुझे अपने द पुराने दिनों को मैं याद करता हूं आज भी किसे हम वहां पर पड़ते थें हुर खेलते भी थे या पर्लाल सबकुछ चलता था हमने सब कुछ किया है मझे भी करें और पढ़ाई भी किया साथ ही अभी सबी साथ ही मिलें, जी सर, मिलते रहते हैं, उनसे बात भी होती रहती है, बात्चीत होती है, जी सर, और भी जो स्टूटेंट है, वो उमंग की तरह है, जो है, त्यारी करें, और जैसे सर ने बताया कि, 11th के उपर जो है, फोकस किया जाता है, NCRT से ही जो है, पूरा का सलेबस आता है, अलग एक्स्टर त्यारी करवाने की कोई ज़रूर्द नहीं पड़ती, एक विश्वास होता है स्कूल का, और स्कूल के जो टीचर से आपको जिस तरी के से काम करवाते हैं, उनका जो अनुभव है, कई वरसों का, वो आपके काफी काम आता है, तो दोस्तों बने रहिएगा, और जैपियस अकैडमी ने जो आज एके नई बाजी मारी है, उसके लिए सभी को शुब काम रहें, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिन, जैवार्त, जैहरियाड़ा